Namaskar Doston, झारखंड में एक बार फिर रेल हादसा हो गया है। रेल हादसे कम होने का नाम ही नहीं ले रहे हैं। 18 जुलाई से अब तक दोस्तों यूपी, गुजरात, राजस्थान, बंगाल, बिहार और झारखंड में 7 रेल हादसे हो चुके हैं। 18 जुलाई को यूपी के गोंडा में रेल हादसा हुआ था, फिर 19 जुलाई को गुजरात के वलसाड में हुआ, फिर 20 जुलाई को यूपी के अमरोहा में हुआ, फिर 21 जुलाई को राजस्थान के अलवर में और 21 जुलाई को ही बंगाल में भी हादसा हुआ, 29 जुलाई को बिहार में हुआ और अब झारखंड में एक और हादसा। दोस्तों अब मुंबई जाने वाली ट्रेन झारखंड में टाटा नगर से अगले स्टेशन चक्रधरपुर से पहले हादसे का शिकार हो गई है। झारखंड के जमशेदपुर में मंगलवार सुबह तीन बजकर, अ, तिरालीस मिनट पर मुंबई हावड़ा मेल एक दो आठ एक दस की 18 बोगियां पटरी से पलट गईं। पहले से एक मालगाड़ी ट्रैक के पास पलटी हुई थी दोस्तों, लेकिन फिर भी प्रशासन को इतना होश नहीं था कि उस ट्रैक को क्लियर किया जाए। 2 दिन हो चुके हैं, अ, इस मालगाड़ी को पलटे हुए, लेकिन लापरवाही की हद तो तब हो गई दोस्तों जब मुंबई हावड़ा मेल पटरी पर गिरे मालगाड़ी के कोच से टकराई और डीरेल हो गई। हादसे का एक, अ, एरियल व्यू भी सामने आया है जिसमें साफ तौर पर देखा जा सकता है, आप देख सकते हैं कि इस ट्रैक पर पहले से एक मालगाड़ी पलटी हुई थी और उसी से टकराकर ये ट्रेन भी कितनी बुरी तरीके से हादसे का शिकार हुई है। ट्रेन के 18 डिब्बे पटरी से उतर गए हैं। आप देख सकते हैं किस तरीके से इधर-उधर डिब्बे बिखरे हुए नजर आ रहे हैं। इस हादसे में दोस्तों अब तक 3 लोगों की मौत की खबर है, जबकि 20 से ज्यादा लोग घायल बताए जा रहे हैं। दोस्तों सरकार भर भर कर टैक्स लेती है, टैक्स लेने में कोई कसर नहीं छोड़ी जाती। आप, अ, खाने पर टैक्स दें, पीने पर टैक्स दें, खरीदने पर टैक्स दें, बेचने पर टैक्स दें, घर पर टैक्स दें, रेलवे में भी टैक्स दें, हर चीज पर टैक्स, लेकिन सुविधा के नाम पर ढंग का रेलवे तक नहीं दे पा रही है हमारी सरकार। जनता का कहना है कि ऐसे पंगु सरकार आज तक नहीं आई है। दोस्तों प्रधानमंत्री मोदी देश का डंका बजाने की बात करते थे, लेकिन बैंड बजाकर रख दी है। 13 दिन में ये 7वां रेल हादसा है। रेल मंत्री प्रधानमंत्री के पीछे छुपे हैं, जिम्मेदार कोई भी नहीं है, जिम्मेदारी लेने वाला भी कोई नहीं है। अश्विनी वैष्णव से संभाला नहीं जा रहा है रेल मंत्रालय, ये बात अब देश की जनता समझ चुकी है। ये अमृत स्टेशन का एनिमेटेड वीडियो शेयर करने में व्यस्त हैं। पटरी पर प्राण कब निकल जाएंगे पता नहीं, लेकिन स्टेशन अमृत बना रहे हैं। हद है। हालत ये हो गई है दोस्तों कि जो Godi Media सरकार से सवाल पूछने के लिए मुंह तक नहीं खोलता था, वो आज बाकायदा रेल मंत्री को टैग करके उन पर सवाल उठा रहा है और निशाना साध रहा है। ये देखिए, Godi Media के एंकर सुशांत सिन्हा ट्वीट करके कह रहे हैं कि एक और ट्रेन हादसा। अब झारखंड के जमशेदपुर में मुंबई हावड़ा मेल की कई बोगी पटरी से उतर गई। पिछले कुछ दिनों में ट्रेन हादसों की संख्या बढ़ती चली गई है। आम आदमी मर रहा है, लेकिन जवाबदेही किसकी तय हो रही है? टैक्स भरपूर दीजिए, लेकिन एक अदद सुरक्षित सफर की भी गारंटी नहीं है। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव क्या कर रहे हैं? चलो कम से कम Godi Media का जमीर तो जागा, वरना तो सरकार को डिफेंड करने में ये कोई कमी नहीं छोड़ते हैं। लेकिन इस बार रेल मंत्री ने वाकई में दोस्तों हद पार कर दी है लापरवाही की।
ऐसा लगने लगा है कि जैसे सरकार के लिए जनता की जान का कोई मतलब ही नहीं है, कोई कीमत ही नहीं है। रेल हादसों पर पूर्व रेल मंत्री और आरजेडी सुप्रीमो लालू यादव तक ने चिंता जाहिर की है। लालू प्रसाद यादव ने ट्वीट करके लिखा है कि तेरह दिनों में सात रेल दुर्घटनाएं, नियमित होती रेल दुर्घटनाएं बेहद चिंताजनक हैं। सरकार ट्रेनों में सुरक्षा व्यवस्था के मूलभूत कदम भी नहीं उठा पा रही है। भारतीय रेलवे इतनी असुरक्षित हो चुकी है कि ट्रेनों पर चढ़ने से पहले यात्री प्रार्थना करते हैं कि ये यात्रा उनकी अंतिम यात्रा ना हो। रेल के डिब्बे आज चलते फिरते ताबूत बनकर रह गए हैं। इसके अलावा कांग्रेस के नेता प्रियंका गांधी ने भी दुख जाहिर करते हुए कहा है कि झारखंड में हुई भीषण रेल दुर्घटना में कई लोगों की मृत्यु का समाचार दुखद है। ईश्वर दिवंगत आत्माओं को शांति प्रदान करे। घायलों के लिए ईश्वर से प्रार्थना करती हूँ। रेलवे आम लोगों की सवारी कही जाती थी, लेकिन अब ना तो इसमें आम लोगों के लिए सहूलियत बची है और ना ही सुविधा। पिछले दो हफ्तों में आधा दर्जन से अधिक दुर्घटनाएं हो चुकी हैं। आम लोगों की जानें जा रही हैं, लेकिन रेल मंत्री और सरकार के कान में जूं तक नहीं रेंग रही। रेलवे को दुरुस्त करने के बजाय दुर्घटनाग्रस्त बनाने के लिए क्या रेल मंत्री की जिम्मेदारी नहीं होनी चाहिए? क्या हर दुर्घटना के बाद बस हिलावाली करके जिम्मेदारी से मुंह मोड़ा जा सकता है? जिम्मेदारी तय होनी चाहिए, सख्त कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि आम लोगों की सुरक्षा से खिलवाड़ बंद होना जरूरी है। सोचिए दोस्तों, ना तो वो रेल एक्सीडेंट रोक पा रहे हैं, ना ही जम्मू कश्मीर में आतंकवादी हमले, फिर भी दुनिया का सबसे मजबूत नेता होने का वो दावा करते हैं। ना कोई जिम्मेदारी लेगा, ना कोई इस्तीफा देगा, बस मुंह में दही जमा लेंगे। इससे पहले देश में ऐसा कोई सरकार नहीं आई है दोस्तों जो हर घटना पर जिम्मेदारी लेने के बजाय बेशर्मी ओढ़कर मौन साध लेती हो। लोगों का कहना है कि मंत्रिमंडल की सामूहिक जिम्मेदारी का सामूहिक दाह संस्कार कर दिया गया है। अब इस पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइए। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। नमस्कार।